साथियों नमस्कार, Global Gyan चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, क्या आपको मालूम है कि Railway में promotion किस तरीके से होता है? आप अगर सपोज लेवल वन में अभी ज्वाइन करेंगे तो आपका promotion कितने दिनों के बाद आएगा, आप किस तरीके से नेक्स्ट promotion आपका क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, क्या आप उत्सुक हैं इस चीज़ को जानने के लिए? आ, बेशक आप होंगे। तो आइए बात करते हैं। सर्वप्रथम अगर लेवल वन में अभी आप ज्वाइन करना चाहेंगे, अगर अगर आप अभी railway ग्रुप डी ज्वाइन करेंगे जो जिसकी एग्ज़ाम अभी सत्रह अगस्त से होने वाली है, और पूरी कोशिश आप सब लोग भरपूर कोशिश करें, पूरी ताकत को झोंक दीजिए इस प्रिपरेशन को तैयारी करने में, इस प्रिपरेशन को करने में, तो आपका एट फर्स्ट लेवल वन में ज्वाइन करेंगे जिसका ग्रेड पे अठारह सौ होता है, जिसको हम लोग बहुत सारे डिपार्टमेंट का promotion का जो तरीका होता है वो बहुत अलग है, ओपन लाइन में अलग है, वर्कशॉप में अलग है। लेकिन ओवरऑल मैं बात करूँ तो railway ग्रुप डी में अगर आप ज्वाइन करेंगे आ, उसके बाद आपका टेक थ्री आएगा, मिस टेक्नीशियन थ्री बनेंगे, वो जो promotion नेक्स्ट promotion है वो, उसके बाद टेक्नीशियन टू बनेंगे, उसके बाद टेक्नीशियन वन वन बनेंगे, उसके बाद एम सी एम जिसको हम सीनियर टेक कहते हैं, एंड उसके बाद आप जे ई बनेंगे, junior engineer, railway junior engineer. After that आप आप सीनियर सेक्शन इंजीनियर बनेंगे और उसके बाद आप ए डी एम ई भी बन सकते हैं। तो पूरा भरमार है इसमें, जितने भी promotion है इसमें Railway में मुझे लगता है कि किसी चीज़ों में नहीं है। इसलिए आप ये मत सोचिए कि हमको किसी और में भी जाना है। अगर आपका टारगेट है Railway में आना तो निश्चित रूप से आप पूरी जान को झोंक दीजिए और पूरी ताकत के साथ काम कीजिए। कुछ भी कुछ भी मत छो, छोड़िए, कोई किसी भी तरीके का कंप्रोमाइज़ मत कीजिए अपने आप से, क्योंकि अभी सत्रह अगस्त से एग्ज़ाम होने वाले हैं। बहुत सारे लोगों का न्यूमेरिकल का इशूज़ आ रहे हैं कि नहीं फिजिक्स का न्यूमेरिकल मुझसे बन नहीं पा रहा है, केमिस्ट्री का नहीं बन पा रहा है। Then आप अभी से भी ट्वेंटी वन डेज़ बाकी है, ट्वेंटी डेज़ के करीब बाकी है, आप अभी से भी इसका तरीका ढूंढ सकते हैं। यूट्यूब पर भी कई सारे आपको वीडियोस ऐसे मिल जाएंगे जो आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट लगेगा और आपको सेट में एक एक नंबर बढ़ाना है। अभी बीस दिन में बीस दिन तो आप सेट प्रैक्टिस कीजिए, अभी भी बहुत टाइम है आपके पास, बहुत टाइम है, इसका सदुपयोग कीजिए, उठिए, आंखें खोलिए, निश्चित रूप से आपको रिजल्ट होंगी, क्यों नहीं होंगी। और इतना सोच लीजिए कि आपका जितना स्कोर आ रहा है उसके करीब ही लोगों को आता है। आपने अभी तक जितनी भी मेहनत की है, कभी कई बार क्या होता है कि सेट और सेट को लेकर या, या किसी भी प्रकाशन को लेकर के कि नहीं इसमें मेरा मार्क्स ही नहीं ज़्यादा आ रहे, तो इसे डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपका अभी जितना आ रहा है ना मार्क्स, उससे पाँच नंबर ऐड ही करके एग्जाम में आएगा, बशर्ते कि अभी से पूरा सीरियस होकर पूरा अवेयर होकर के काम करना पड़ेगा आप सभी को। तो Railway में बहुत promotion है, मैंने एक शॉर्ट में आप सभी को बताया। अभी आप किसी और भी डिपार्टमेंट का promotion के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। हमारी पूरी कोशिश होगी कि मैं उस वीडियोस को, उससे रिलेटेड जानकारी को आपको उपलब्ध करवाऊं और आपको बताऊं। साथियों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।